नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका Fire Safety Academy में दोस्तों पिछली वीडियो में हमने देखा था Fire Water Tender Type A के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे Fire Water Tender Type B के बारे में और साथ ही देखेंगे फॉन सरी और क्या क्या होते हैं और यह सब देखेंगे उसके बाद के डाग्राम देखेंगे और देखेंगे कि कि सब flux करते हां तो इन सब टापिक्स पर वीडियो में देखेंगे चलिए शुरू करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि इस वीडियो में हम वॉटर टेंडर टाइप B के बारे में जानेंगे और फॉटर में जानेंगे कि जो farm tender होता है वह water tender से बहुत ज़्यादा similar होता है farm tender में सिर्फ farm compound storage के लिए tank लगा दिया जाता है और कुछ extra equipment लगा दिये जाते हैं भाकी वह रहता water tender ही है जब उसमेंissible storage के लिए tank लगा दिया जाता है कुछ फॉम बनाने के लिए एक्विकमेंट रगां चाहित है है तो वह से इस वीडियो में हम फोरम तेंडर को ध्यान में रखे का यूज होता है फ्यूल के लिए या फिर लूब्रिकेस्ट परबच के लिए तो इसलिए आप देखेंगे आम जेनरल लिक्वारमेंट की बारे में देखेंगे तो इसमें जो इनजन होगा वो 12 से 24 वोल्ट का होगा और 120 एंपिर और कैपसिटी की बैटरी होगी विद अल्टानेटर और जो इसका ग्रॉस वीकल वेट होगा वो 16000 kg से कम नहीं होगा यह वैरी हो सकता है आपकी रिक्वार्मेंट के हिसाफ से आपकी क्या रिक्वार्मेंट है कितनी वाटर की कैपसिट चाहिए उसके हिसाब से आप चैची सेलेक्ट करेंगे तो इसमें कम ज्यादा हो सकता है लेकिन जो वेट होगा जितना भी होगा वह कुरू वाटर और जितने भी एक्क्यूपेंट्स हैं फॉर्म कंपाउंड को लेकि उन सब का ग्रॉस वेट वह माना जाएगा इसमें सेफ 55 सेकेंड्स में वह भी पूरी लोड़ेड गाड़ी का वाटर टैंक की कैपसिटी जोगी वह 4500 से 7000 लिटर के आसपास हो सकती है यह डिपेंड करता है आगे आपकी रिक्वार्मेंट क्या है और जो चैची सब यूज कर रहे हैं उसके एक्वार्डिंग पोंट की तो जो ब 3500 mm से जाधा कर नहीं होना चाहिए टेर्निंग सरकल होता है वह 202 म 2 30 mm से पर डाइसे का मतलब की जो आपकी गाड़ी के नीचे जमीन है और आपकी कर द faith रिग जो होगा उसे यह जो it देखेंगे तो उसकी चोड़ाई जो है वो 2.5 मिटर से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए अब हम देखेंगे बैटरी को चार्ज करने के लिए एक एडिशनल बैटरी चार्जर होना चाहिए गाड़ी में जितने भी इंपोर्टेंट इलेक्ट्रिकल सर्किट्स उन सबके लिए सेपरेट फ्यूज होने चाहिए और इंडिकेशन के साथ होने चाहिए एक कीशी के लिए फ्यूज है और जि चाहिए जो जिसकी केबल के लिए 30 मीटर से कम नहीं होनी चाहिए अब देखेंगे वाटर टैंग के बारे में तो जो वाटर टैंग की बाड़ी होगे और जो उसमें बैफल्स यूज कि जाएंगे उनकी मिनिमम थिकनेस 5 mm होनी चाहिए और माइल स्टील के पने होने चाहिए माइली स्टील का बना होना चाहिए और एंटी कोरोजन से ट्रीट होना चाहिए टैंग में सुटेबल बैफल्स प्रवाइड होने चाहिए ताकि जब हम कोई कॉर्णरिंग कर रहे है तो उस तमय जो गाड़ी की सेंटर ग्रेविटी है वो मेंटेन रहे वाटर टैंग गाड तो इपोक्सी ट्रीट होना चाहिए या फिर एंटी करोजन ट्रीट होना चाहिए विद्ट पंप के लिए जो इन क्यों लगी होगी उसमें चाहिए ताकि कि पी तरह का कचड़ा या फिर कोई और मैंटेरियल टैंक में जाने के चांसे नहों टैंक से 100 mm की बोर पाइब लग जा सके जो कैप होगी वो इसकी 300 mm की होगी गन मैटल की बनी होगी इसका थिकनेस 5 mm होना चाहिए और इपाक्सी कोटिंग होनी चाहिए टैंक को पंप और होज्रील से इस तरह से कनेक्ट करना चाहिए कि जो अभी हम आगे वाल्स देखेंगे यह असानी से ऑपरेट किये जा आगे आगे वारे में तो फोंट की कैपसिटी यह वह 500 लीटर हो सकती है या फिर आपके रिकार्मेंट के हिसाफ से यह जो गाड़ी में चेचिस यूज किया रहा है उसकी के हिसाब से आप जो फोंपाउंड का टैंक है वह मांट करवा सकते हैं जो टैंक होगा वोना जो इसकी थिगनेस होगी वह मिनिमम्म 2.5 mm की होनी चाहिए उपर इसके 250 mm का एक मैनौल होना चाहिए ताकि क्लीनिंग या फिर मेंटरेंस बपाउच के लिए उसमें जाया जा सके ड्रेन पाइप होना चाहिए नीचे बॉल बॉल जिसमें लगा होना चाहिए ड्रेन करने के याइडी में ताकि आपके बाहर से एक्सटनल सोर्स से फोण ले सकें और यूज कर सकें अब देखेंगे हम फॉम कमपाउंट प्रपोशचनर या इंड़क्टर इंड्टर में पर्पच जोता है फॉम कमपाउंड को पांग के सिंग कर मशाना घवल किस इधान पर वेंड़ हम प्रिंसिपल पेकम करता है देखते हैं देखते हैं फुम्क प्रोपोसऽनर दिलेवरे के लिए बीच को कर उब होता है इसका है काम होता है पेग्ले एक मैंन से प्रेबुर केड़ से तर The कि अब पंप के बारे में देखेंगे तो जो नॉर्मल प्रेसर आउटपुट होगा वह 2000 LPM होगा सेवन केजी पर सेंटीमीटर स्क्वाइर पे हाई प्रेसर आउटपुट जो होगा वह सेंट्रिफ्यूगल पंप होगा हाई लो प्रेसर टाइप और यह गारी के पीछे माउं चाहिए जो यह मेंटेन करेगा कि पंप के अंदर 45 कजी पर सेंटीमीटर स्क्वाइर से ज्यादा का प्रेसर मेंटेन ना हो जब हम डिलेवरी आउटलेट बंद कर देते हैं तब पंप के सिंग मेंट्रेल यूज होगा वह लीट इन ब्रॉंज होगा हाई प्रेसर इंपेलर ठ्प्षोर वर स्टैलने स्टील और फिर ऐलमॉनियम ब्रॉंज होगा इंपैल इंपैलर की जो नेक रिंग होती है वह लीट टीन ब्रॉंज की होगा हाईटी cię Buray ़ो एक सब्तरने स्धिन का बना चाहिए कर कि सांफ भी वह स्टैलने स्टील की मिया पंब 만घ चाहिए पैनल ह पर्ट्स हैं जो एक्ट मूस्फिर से एक्स-पोज़ रोजन होने के चांश थे वह अब धू एसे पर देखेंगे जो एडिस्टनल पीचर्स के तौर पर जोड़े जाते हैं पंप के अंदर आप अपने पर सब्सक्राइब चिए लिए लेकर दिलिवरी के तुरू आप क्रांसवर करना यहां पे बात हो रही है पानी और फिल मिक्सर नही look और फ़ोडिन के लिए गाडरी के साइड में लगे रहते हैं या फिर और जो साइड फॉम पॉम्पिने का अर्思वके फिर यह नहीं होते हैं वो सिर्फ सेंट्रिफ्यूगल पॉंप के लिए मेन पीडियो जब आप साइड पीडियो इंगेज करेंगे तब यह फॉन-पॉंप विंगेज उता है और अपने रिक्वार्मेंट के हिसाब चीज का तब पॉम से यूज़ कर सकते हैं तो आपको कहीं स सब में यह आने लगा है इसका तर काम होता है वह ड़ुक्त हेसाइब सकते हैं ऐसका यह 150 ऐल पी हैं की एक प्रेसर जरेट कर सकता है मतलब आप समझ सकते हैं कर कितना होता है जैसा फोम पंप अपरेट होता है इसमे उसी procedure पे यभी operate होता है इसके लिए एक side PTO होता है जो अलग से engage होता है main PTO से कोई लेना देना नहीं होता है जो जब भी इसे operate करना होता है तो हम side PTO engage करते है high pressure water mist pump के लिए अब हम जानेंगे section inlets and delivery walls के बारे में तो जो पुम्प होगा उसमें स्क्राइब होना चाहिए मिनिमुम 100 mm डाया का और उसमें इंटरनल स्टैनर्स लगे होने चाहिए और ब्लैंक कैप प्रोइड होने चाहिए जो पुम से डिलेवरी आउटलेट्स होंगे वह आपकी रिक्वार्मेंट के हिसाब से हो सकते हैं दो है उनका जो डिस्चार्ज होगा वह आपके पंप की कैपसिटी बेंट करता है वह दो हजारल प्म हो सकता है और दिलेवरी आउटलेट्स होंगे वह 63 mm के इंस्टैनियस कपलिंग होंगे सबी डिलेवरी वाल्स के लिए ब्लैंक कैप होने चाहिए और वह चैन से लगे होने अब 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 मेरे देखेंगे वह 7-0 मिटर से कम का नहीं होना चाहिए उसमें ट्रिकर गन हो सकता है या पिर वौर्ण टाइप नोजल की आप हो सकते हैं जो गन होगी वह इस चारज क्यों से लागे वह 450 लीटर पर मीनट होने चाहिए अब प्राइमर में जान लेते हैं त इसकी कैपसिटी जो होगी वह मिनिमम सेवन मीटर की डेफ्ट से पानी उठाने की कैपसिटी होनी चाहिए तिस सेगेंड के अंदर अगर वाटर रिंग टाइप प्राइमर है तो यह आटमेटिकली इंगेज और डिस इंगेज होना चाहिए जब भी प्राइमिंग की जरूरत ह प्राइमर है वह गन मेटल अलाइट आलोई कास्टिंग का बना होना चाहिए और जो साफ्ट होगी और अब देखेंगे पाइपलाइन वाल्स के बारे में तो जो पाइपलाइन वह ने स्टेल की होनी चाहिए और जितने प्रेसर पे वह पाइप काम करने वाली या यूज मि किया सके जितने भी बोल्ट नट्स एंड वॉसर्स है वो सब इस्टेल है स्टील की यूज होने चाहिए जहां भी आपको 50 mm से ज्यादा के वाल्व यूज करने हैं वहां पे आपको स्टेंडर बटरफ्लाइ वाल्व यूज होने चाहिए अब देखेंगे हम पीटियो के बारे में याने की पावर टेक आफ पीटियो जो होगा वही डूटी होना चाहिए और इसको इंगेज करने के लिए ड्राइवर केविन में लीवर प्रवाइड होना चाहिए और उसमें ल चाहिए और जो डिश्चार्ज रेंज होगी वह 60-70 मीटर होगी वाटर की जो फोम का वाटर मोनिटर होगा वह 8442 के अकार्डिंग होना चाहिए और यह कैपसिटी 3000 LPM के अब देखेंगे बॉडी वर्क एंड श्वावेज बारे में और जो इसका स्टोरिज कंपार्टमें होते हैं उनके बारे में 6% के लिए ड्राइवर कम क्रुके विन का अपार्टमेंट होना चाहिए जिसमें छे सानी से बैठ सकते हो ड्रहर के बने कंब फौर्ट यह विक्शा के बीन फ्लोर जितने भी लॉकर्स हैं उन सब के फ्लोर को 1.6 mm थिक अल्मुनियम चेकड प्लेट से कवर होना चाहिए लॉकर्स में जितने भी एक्यूमेंट रखने हैं उन सब को सिक्योर करने के लिए प्रापर अरेंग्मेंट होनी चाहिए जितने भी होज होज फिटिंग रांच पाइप्स आप स्टोर करने हैं लॉकर में उन सब के लिए क्विक रिलीश टैप कपलिंग प्रॉइड होनी चाहिए जो लॉकर की हाइट होगी वह मिनिमम् 600 mm की होनी चाहिए और जो लॉकर की गहराई होगी वह 600 mm की होनी चाहिए मिनिमम् जितने भी लॉकर्स हैं उ में जो पानी है वो असानी से निकल के बाहर चला जाए अब कुछ मिसलीनियस अरेंजमेंट के बारे में देखेंगे तो एक सुटेवल बंपर प्रोवाइड होना चाहिए गाड़ी के पीछे दो कैट लेडर होने चाहिए उपर चड़ने चड़ने के लिए उतरने के लिए हेवी डूटी टोविंग होना चाहिए गाड़ी के पीछे जो बंपर पे फिट होगा नटर बोल्ट से एलेक्रिकली ऑपरेटेड केवल विंच एक हो सकता है जिसकी कैपसिटी 6 तन की होगी गाड़ी के चत पर एक लेडर गैलोप प्रोवाइड होना चाहिए जिस पर 10.5 मि चाहिए यह कि हम लग को रहिसक करने के पाद थे लौक कर सके और रॉलर का ररेंजमेट होना चाहिए ताकि उससे टारने में आसानी हो मुनर्मल में दूर्सट्री का बात करें के एससे लिग आदर टूल वन होना चाहिएग के डाक से सच लाइट होने चाहिए कि फट लॉटड के लीके से लोल जोना चाहिए। सब्सक्राइब मार्किंग होने बहुत जोरूरी होती है द्ध कहने क्या है की गाडी का तो चेहिस का नंबर पम का कमर कैसी क्या है वह जो चाए है और जो ओल के कॉंट गजिके ने मीघ लगी होनी चाहिए तो इसलिए मार्किंग बहुत जडूरी है अब आधि के बारे में बारे में देखें कि उनके इस नंबर के साथ की कौन कोंसे कोने होने चाहिए और का इस नं पर होगे 10.5 मिटर की इसका आएस नमबर 4571 डिलेवरी होज होगे एकारडिंग टू तैफ तू इसका इस नमबर 636 उगा और जिसकी लेंथ हो गी साढ़े 22 मिटर से पंदरे मिटर के पास पंदरे मिटर के जो होज है उसका अएस नमबर 903 ऑल्लाइन फ्लैक्स कैन वास हो जो या कंट्रोल पर्कुलेटिंग होगा होज क्लैंप होज बैंडेज सक्षन होज ऑफ रबर 100 मिटर इंटरनल डायमिटर जिसका होगा और इसकी लंबाई 2.5 मिटर होगी इसका जो आइस नमबर है 902 है क्लेश्न कलेटिंग होगा पिसका इस नमबर है 904 सक्षन रेंज हों गें 100 mm सक्षन कप्लिंग के लिए इसका इस नमबर है 4643 सक्षन ट्रेनर होगा 100 mm साइच का इस नमबर है 907 बास्केट सेनर होगा थिलेंडर कल टाइप has number three five two दिवाइदिंग ब्रीचिंग होगी विद इंट्र इंट्रोल्स इंटेनियु पैटरन इसका इस नमबर 52M थिखन नमबर 72M बांच होनि चाहिए भी रिव वाल्विंग है इसकाइड नमर है 906 गड़ी में नौजल सोनी चाहिए जिसकाइड हो गाटेल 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 गवाम 16 अमें 20 म.m. 32 mm जिसका इस नमबर है 903 सक्षन अड़ाप्टर होना चाहिए 100 mm का फीमेल स्क्रू कॉपलिंग ताइप नोजल स्पैनर होने चाहिए चाहिए ताइप इसका इस नमबर है 10245 टेवर एक शुच्राइप टूब यह तो फोमेकिं ब्रांचे जिए पीक टूब लोरिंग लाइन शौट लाइन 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 लॉंग लाइन कैनिवस पकेट फॉर्स टेट बॉक्स पर तेन पर्संस रबर गलब्स उनिए एक्स होनी जैक्स एंपाइफ टरन फायर हुग जिसका इस नमबर है 927 टूल किट ग्रीज गर्ण ऑल फीडर कैन ऑल डूल लिटर का फॉनल पर ओल और फ्यूल रिफिलिंग प्रोटेक्टी क्लोधिंग फॉर फायर मैं एंड फोमेकिंग ब्रांचे तो यह थे एक्यूपमेंट की लिस आखने जाता है तो पहला जो होता है फो अलुफ। कंट्रोल के मतलब प्रेसरा करता है in होता है जो हीफ्वयल फ्रयस्टकों करतता है इसके वहुफमें-क इस और पन्पनश रिंफ अनदर माइनस में भी प्रिसर प्रिसर सो प्रॉटा यह संब करने के टाइम पर यूज करते हैं प्राइमर कंत्रोल फॉर एक्जास्ट प्राइमर टेम्रेचर गेज और ग्लो लेंप फोर लुड्रीकेटिंग सिस्टम कुलिंग मौटर सार कीٹ कंट्रोल होता है एंड पाउर मीटर होता है केविन में और डैसबर्ट पर कि आपका इतने घंटे रान कर चुका है जो पैनल है आपके पंप का वह पर ली इलुमिनेटर होना चाहिए सब कुछ आपको क्लियर ली दिखना चाहिए रात के अंदेरे में भी वाटर टैंक इस तरीके से बनाना है तो ये सब वीडियो में आगे देखेंगे अब हम देखेंगे ये अब देखेंगे आप संब चीज़ घंगे की आप ड्रॉंगया थिन चाह पर कि अपर टी सब्सकीर काहा है धार चीज़तार के वहां कौन सकते हैं कौन से एक ड्रॉम पिंधानल च्छाएं अपको ड्रॉम को अपरेट करने का तरीका क्या होता है तो अभी फिलाल देखते हैं हम डायाग्राम के माध्यम से तो सुरू करते हैं स्टार्टिंग से हम देखेंगे तो यहां पर रिवाल्विंग लगी होती है जिसे एंबर लाइड भी बोलते है यह स्पोर्ट लाइड होती है यहां पर फ प्रेब रेल है ताकि उपर चड़ने उतरने के लिए असानी हो इसकी सायता से आप पकड़ के चड़ सके उतर सकें यह क्यूप्मेंट लॉकर है जिसमें होज और एक्यूपमेंट सके जाते हैं यह भी लॉकर है यह आपका पूरा कुरू कंपार्टमेंट है जो हम यह वीव द मैंने बदय था है आपको आगे के पहिी और पीरिक के पहे की बीच जू दूरी बीच बहुता है तो वह यहां से और यहां तक कि जा दूरी है यह फुट्स टेप थे हैं इस पे चन्दने के लिए झाल दे लिए यह यह जो कंपार्टमेंट देखने हैं आप यह सक्षन होज को स्टोर करने के लिए डिजाइन किया गया है यह फूम टेंडर का पूरा टॉप टाको ड्राइवर साइट से वागे देखते हैं कि यह रिएर साइड्य मोनिटर होता है यहां पर रिवर्श लाइड होती है यहां पे भी उसकती है यह न सभी किश्रीयों समय करने कोण की आता कर आप गाले कि इसके लिए अपूँंट ना बिकी कोटरो आपको दिखाता हूँ पंप के बारे में तो यह पूरा पंप का व्यूव है तो इसमें मैं एक चीज आपको बता दूं यह जो यलो लाइन दीख रही है यह फोर्म की लाइन होती है मोस्ली जितने भी पंप होते हैं उनमें जो फोर्म की लाइन होती है वो यलो कलर की होती है किसी किसे में देखा जाता है कि जो फोर्म की लाइन होती है उसे ब्लैक कर दिया जाता है लेकिन मोस्ली आपको यलो कलर में ही देखने को मिलेगी अब इसमें मैं बताता हूँ कि कौन वाल किसलिए है पहला जो वाल देख रहे आप यह मॉनिटर वाल है इसे इसे खोलने से आपकी पंप کی सप्लाइ मॉनिटर में चायेगी यह जो डो है यह बाल की बाद नहीं कर रहा हुँ मैं ब्लैक ओलो की बात नहीं कर शु्क पीचे आप देख यह धी मidd के होते हैं तो यह दो प्राइमर रेसिप्रोकेटिंग टाइप यह प्राइमिंग वाल है प्राइमिंग करने के लिए आउट्सोर से पानी लेने के लिए हमें तो यह जो आपका होता है प्राइमिंग लिवर होता है और यह प्राइमिंग वाल होता है यह दोनों एक साथ खोल क और एक inductor wall होता है जब हमें फोम की जरूत होती है तो पहले main wall को खोनते हैं फिर inductor wall को खोनते हैं तो फोम की प्लाइए हमारे pump में आनी शुरु हो जाती है इसके बाद यह flushing wall है अगर आपने fire fighting में या फिर testing में कि फोELLEM का यूज किया है तो भहुत ज़ारी होता है कि आपको लाइन को फ्लास करना होता इता कि जितना भी फ्लं में है वह बाहर निकाल जगे तो आपको को फोम की ज़रुदा आप बनाना चाहेंगे तो फोम नहीं बनेगा तो फ्लसिंग वाल हमेंगा जरुद ना होने बंद होना चाहिए कि यहां पर देखेंगे टेंक टू पंप वाल है इसे खोल देने से जो टैंक में स्टोर डॉटर है वो इसकी सप्लाई आपके पंप यह सक्षन इंलेट है जहांद पर सक्षन कनेक्ट करके आउट्शोर से पानी ले सकते हैं और इस पर एक ब्लैंक एप लगी हो यह सक्षन ब्लैंक एप यह hidden to tank inlet होता है जिसे किसी pressurized hidden से आपको delivery hose के माध्यम से पानी ले सकते हैं और इसमें NRV लगी होती है ताकि पानी वापस से return बाहर ना आए और इसके बारे में कुछ जानकारी मैं आपको दे दूँ यह जो दो आउटलेट दिख रहे हैं यह delivery outlet है यह lug है quick release type और यह blank app लगी ह है यह जो दो वाल है यह delivery outlet वाल है जिसे खोलने से पानी बाहर आना सुरू हो जाता है और यह पूरा pump का casing है आपका पूरा pump का arrangement है जो पिछला पिक्चर हमने देखा वो था फोम टेंडर का लेकिन अभी जो पिक्चर हम देख रहे हैं यह सिर्फ वाटर टेंडर का pump है इसमे कोई फोम की लाइन नहीं है फोम की सप्लाई नहीं है कुछ भी नहीं है तो यह फोम टेंडर से भी ज्यादा सिंपल होता है इसका operation यह जो आप देख रहे हैं यह पूरा pump की assembly है यह tank to pump wall है tank का पानी पंप में लेने के लिए suction inlet है सक्षन ब्लैंक के लगे होगे हैं इस पे औ और यह दो control walls दिये हुए हैं इसमें यहां पर भी देखिए जो monitor है pump to monitor वह यहां पर सेम लोकेशन पर है यह एक वाल इसमें extra दिख रहा है सायद उसमें हमें नहीं दिख रहा था वो यह है कि आपको अगर direct hydrant से पानी होजरील में लेना है pump ना चला के डाइक्ट आप होजर से fire fighting कर सकते हैं आपको pumping gauge करने की जरूत नहीं पड़ती है उसके बाद यह आपको cooling valve है यहां पे होजरील valve है और यह जो वाल दिख रहा है आपको यहां पे red color का यह प्राइमिंग के लिए दिया हुआ है cooling valve तो मैंने बता दिया आपको हाँ यह रह गया कि आपका जो यह पुट है उसका pressure so करता है और जो compound gauge होता है वो जब आप किसी आउट्सोर से पानी लेते हैं तो फिर वो आपकी प्राइमिंग करते चाहें माइनस में pressure so करता है और जब प्राइमिंग हो जाती है तो फिर वो प्लस में दिखाना सोरू कर देता है अगर आउट्सोर से पानी लेते हैं तो फिर यह गेज काम नहीं करता है यह नूट्रल लेता है यह देख सकते हैं होजरील इसमें अटैच है और यहां पर गन है होजरील की जब ज़रुत पढ़ने पर आप इसको खीच के आप यूज कर सकते हैं तो इतना operation था इसका आगे मैं वीडियो में बताऊंग अब देखेंगे हम operation के बारे में कि गाड़ी का absorption किसी तरीके से किया जाना चाहिए तो सबसे पहले गाड़ी का placement होता है गाड़ी को आपको किस तरीके से place करना है scenario पर ले जाके आपको जो अपनी गाड़ी का प्लेसमेंट करना है वह दियाक्षन के according करना है और reverse करना है ताकि किसी emergency की situation में आप गाड़ी को आसानी से वहां से निकाल सकें जो pump होगा वह फायर का शीन जो इमर्जंशी है उधर फेसिंग होना चाहिए उसके बाद आपको आपको गाड़ी का पीटियो इंगेज करना नहीं है तो आप पूरे इंजन का शुट नहीं करेंगे और जो आपको ऊत्रों और साथ ही आपको यह चीज इंसूर करनी है यह पी गाड़ी का हैंड ब्रेक भी लगा होना चाहिए अब देखेंगे प्राइमिंग के बारे में तो अगर आपको कहीं से पानी लेना है उपन सोर्स से फारफाइटिंग करनी है पानी लेके तो जो भी आपका प्राइमर है रेसिप्रोकेटिंग प्राइमर है या फिर वाटरिंग प्राइमर ह तो आपको उसके according controls दिये रहते हैं वो आपको आपको देखके operate करने होंगे यहां से मैं सब का नहीं बता सकता है एक बार में प्राइमिंग अगर करनी है तो आपको प्राइमिंग के लिए जितने भी प्रोसीजर से हैं फॉलो करने होंगे या फिर आपको अगर टैंक से फायर करेंगे उसके बाद आपके बाद आप जो डिलेवरी आउटलेट वाल उसे ओपन करेंगे फिर आपकी जो requirement है प्रेसर की उसी हिसाब से आप थ्रोटल को घुमा के गाड़ी के स्पीड को बढ़ाएंगे जिससे आपको आपका requirement जो प्रेसर requirement का वो मिल सके अगर आपको फोम की जरूरत है तो फॉम का main wall होता है और एक pump to inductor wall होता है तो फॉम का main wall खोलिए फिर pump to inductor wall खो लिया और selector wall पे select कीजिये आपको किस concentration में तो इसके साथ आगर आपको मॉनिटर चलाना है तो इन सब के बाद आपको मॉनिटर वाल खोलना पड़ेगा मॉनिटर से फायर फाइटिंग के लिए अब फायर फाइटिंग करने के बाद इसको बंद करने का प्रिसीजर क्या होगा तो सबसे पहले अगर आपने फों मिच किया है तो खोल देना है ताकि जितने वी आप न्यम सब को डिसकर लाइस loaded करना है इसके पहले चीन और तो आज के लिए इतना ही वीडियो को यहां तक देखने के लिए के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए स्टे से बीएपी एंग जैहिन